जय हिंद, जय भारत दोस्तों, मैं हूं अजीत फौजी सुंगरपुरिया। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Om sports academy Tosham. दोस्तों, आज बात करेंगे रिलेशन की भर्ती के बारे में। यहाँ पर ये भर्ती है रिलेशन के बच्चों के लिए, जो कि रिलेशन के बच्चे जिसका भाई या फादर फौज में है या फिर रिटायरमेंट हो चुके हैं, एक्स सर्विसमैन हैं, उनके बच्चों के लिए, म्यूजिशियन के लिए, साथ में स्पोर्ट्समैन के लिए। तो इस भर्ती में ये जो भर्ती है the brigade of the guards regimental centre Kamptee Nagpur. ये कामटी एक जगह है नागपुर के पास, वहाँ पर है महाराष्ट्र में। तो यहाँ पर ये गार्ड्स का सेंटर है, यहाँ पर ये भर्ती की जाएगी। UHQ enrolment है, यूनिट हेडक्वार्टर कोटा की भर्ती है। दोस्तों आपको बता दें, ये भर्ती पहले मार्च में थी, अब ये आगे हो गई है। इस प्रकार से ये भर्ती अब जो 1 सितंबर 2021 से होनी थी वो 5 सितंबर 2021 से होगी। और जो स्पोर्ट्समैन के बच्चे अगस्त में हो, 31 अगस्त को ट्रायल होनी थी, वो अभी आगे होगी। तो मैं इस वीडियो में पूरी डिटेल बताऊंगा, आप हमारे वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ध्यान से देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों, ताकि भविष्य में आने वाली भर्तियों के बारे में भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दी जा सके। अब यहाँ पर ये भर्ती है सोल्जर जीडी के लिए, सोल्जर क्लर्क एसकेटी के लिए, सोल्जर ट्रेडमैन के लिए। और यहाँ पर बता दें आपको दोस्तों, म्यूजिशियन जो ओपन कैटेगरी है, musician all India all caste पूरे भारत से यहाँ पर ट्रायल दे सकते हैं बच्चे, म्यूजिशियन वाले, स्पोर्ट्समैन के बच्चे भी। ओपन भर्ती है यहाँ पर स्पोर्ट्समैन के बच्चों की। जो ट्रेडमैन के लिए भी जो भर्ती जो जीडी में नहीं देख पाए, जिनके पास क्लर्क की योग्यता नहीं, तो वो यहाँ पर ट्रेडमैन के लिए भी अच्छी वैकेंसियाँ हैं दोस्तों। म्यूजिशियन के लिए भी 4-5 वैकेंसी हैं और ट्रेडमैन के लिए भी अच्छी वैकेंसियाँ हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जा सकते हो आप। यहाँ पर यही है कि क्लर्क की भर्ती के लिए सिर्फ आपका गार्ड रेजिमेंटल सेंटर का ही रिलेशन होना चाहिए, बाकी आप जीडी और ट्रेडमैन की भर्ती किसी भी रेजिमेंट सेंटर के रिलेशन वाले बच्चे भर्ती देख सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों इसकी पूरी भर्ती के बारे में। आपको बता दें इस भर्ती के लिए आपकी जो एज कट ऑफ के बारे में बता देते हैं आपको। जो जीडी के लिए सोल्जर जीडी में आपका जो सोल्जर स्पोर्ट्समैन भी आ जाता है, सेम शर्त लागू होती है जीडी वाली स्पोर्ट्समैन के लिए भी। 17.5 से 21 साल उम्र होना चाहिए और 1 अक्टूबर 2000 से लेकर 1 अप्रैल 2004 के बीच होना चाहिए। सोल्जर क्लर्क और सोल्जर ट्रेडमैन के लिए और म्यूजिशियन के लिए भी सेम शर्तें हैं। 17.5 से 23 साल उम्र होना चाहिए और 1 अक्टूबर 1998 सॉरी और 1 अप्रैल 2004 के बीच होनी चाहिए डेट ऑफ बर्थ। ये एज कट ऑफ है दोस्तों इसकी। और अच्छी वैकेंसियाँ हैं ट्रेडमैन के लिए। और यहाँ पर शर्तें आपको पता ही है, सोल्जर जीडी के लिए 10वीं पास होना चाहिए। उसके अलावा सोल्जर ट्रेडमैन 8वीं और 10वीं पास हैं और सोल्जर क्लर्क एसकेटी के लिए +2 पास है। जिस भाई को भी समझ में नहीं आती शर्तें, आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, हम आपको पूरा प्रॉपर गाइड करेंगे दोस्तों। अब रीजन के वाइज हाइट होती है आपका, जो आप किस किस रीजन के अंदर आते हैं उसी हिसाब से अपनी हाइट वेट चेस्ट देख लें और यहाँ पर भर्ती में चले जाएं। और प्रायोरिटी बता रखी है, पूरा लेटर हमारा डिस्क्रिप्शन के अंदर टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उसको ज्वाइन करें और टेलीग्राम पे आपको ये PDF मिलेगी दोस्तों। जिस भाई को भी PDF चाहिए guard regiment centre की, तो हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर वहां से ले सकते हैं। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अब मैं इस भर्ती का पूरा शेड्यूल बताता हूं दोस्तों। जो भी बच्चे जा रहे हैं यहाँ पर, जो रिलेशन के बच्चे हैं, चाहे वो किसी भी रेजिमेंट सेंटर के हैं, जिनके पास रिलेशन है वो यहाँ पर जीडी की भर्ती भी देख सकते हैं और सोल्जर ट्रेडमैन की भर्ती भी देख सकते हैं। और जिनके पास guard regiment centre का है तो वो सोल्जर क्लर्क एसकेटी की भर्ती भी देख सकते हैं। तो इस प्रकार से म्यूजिशियन और स्पोर्ट्समैन ओपन कैटेगरी है, तो जिनके पास रिलेशन नहीं है तो भी वो यहाँ पर भर्ती देख सकते हैं। म्यूजिशियन के लिए उसको कुछ इंस्ट्रूमेंट बजाना आना चाहिए, गाना आना चाहिए, और स्पोर्ट्समैन के लिए अच्छा गेम होना चाहिए, सर्टिफिकेट होना चाहिए। इस प्रकार से आप गेम की भर्ती देख सकते हो सेंटर में। अब बात करते हैं, ये भर्ती पहले 1 सितंबर से होनी थी, अब 5 सितंबर को होगी। यहाँ पर जितने भी UHQ relationship के बच्चे हैं किसी भी सेंटर के, वो यहाँ पर 5 सितंबर को पहुँच जाएं। सुबह अल्बर्ट इक्का स्टेडियम है और यहाँ पर आपका सबसे पहले हाइट और डॉक्यूमेंट चेक किया जाएगा। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट जो टोकन है वो इशू किए जाएंगे। और 6-7 को आपका जो भी है सभी का, यहाँ पर 5 को सभी को पहुँचना है, चाहे वो क्लर्क की भर्ती देख रहा है, ट्रेडमैन की देख रहा है, चाहे जीडी की। 5 तारीख को सभी पहुंच जाना। उसके बाद आपको टोकन दिए जाएंगे, हाइट वेट चेस्ट आपकी नाप ली जाएंगी। और 6 और 7 तारीख को आपका फिजिकल होएगा, PFT और PMT। उसके बाद 8 से लेकर 10 तारीख तक आपके डिटेल से डॉक्यूमेंट चेक किए जाएंगे। RMDS number की एंट्री होगी और आपको RMDS number verify करके दिया जाएगा। उसके बाद आपका 11 सितंबर 2021 से आपका मेडिकल शुरू हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर। और जो भी बच्चों के पॉइंट बनेंगे उनको MH Kirki और MH Kamptee के लिए रेफ़र किया जाएगा। जिन बच्चों को एक मौका मिलता आपको पॉइंट तोड़वाने का, जिनके पॉइंट बन जाते हैं उनके लिए। और जो भी 13 सितंबर को जो बच्चे स्पोर्ट्समैन हैं, जो ओपन कैटेगरी है, उनके हाइट वेट चेक किए जाएंगे, उनको टोकन दिए जाएंगे और गेम डिटेल वाइज उनका गेम का नोट किया जाएगा, कौन कौन से गेम के बच्चे आए हुए हैं। फिर उनकी 14 से लेकर 16 तारीख तक आपकी ट्रायल ली जाएंगी गेम की, और ये अल्बर्ट इक्का स्टेडियम में होएगा। वहाँ पर हवा सिंह कम्प्लेक्स है और मेहता बॉक्सिंग हॉल है, वहाँ पर आपकी ट्रायल ली जाएंगी। 14 सितंबर से 16 सितंबर 2021 तक आपकी गेम की ट्रायल। सभी गेम वाले बच्चों को 13 सितंबर 2021 को पहुंचना है। अब बात करते हैं 17 सितंबर 2021 को जो बच्चे ट्रायल में फिट हो जाएंगे उनका यहाँ पर PFT और PMT होगा, और 18 से 19 तारीख तक उनके डॉक्यूमेंट चेक कर उनको RMDS number दिया जाएगा, और 20 से 23 तारीख तक गेम वाले बच्चों का मेडिकल लिया जाएगा। और सेम कहानी है, यहाँ पर जिन बच्चों के पॉइंट बनेंगे उनको MH Kirki और MH Kamptee refer किया जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों ये भर्ती कंडक्ट की जाएगी। जो भी मेरे भाई भर्ती देखना चाहते हैं, शेड्यूल मैंने बता दिया है, फिर भी जिसको समझ में नहीं आया हमें व्हाट्सअप कर दें, हम उसको शेड्यूल भेज देंगे। उसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उसको ज्वाइन कर वहाँ से PDF download कर सकते हैं। तो जय हिंद, जय भारत दोस्तों।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें।